मोबाइल दीजिए मेरा। हेलो बच्चों welcome back to A online solution क्या हाल चाल? सब बढ़िया? आइए हम लोग पढ़ते हैं उर्दू। कंटिन्यू उर्दू की क्लास चल रही जिस जो बच्चे को उर्दू प्रॉब्लम है या उर्दू पूरा चैप्टर को ख़त्म करना है, पूरा पढ़ना चैप्टर तो ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ इस तरह से धीरे धीरे आज जो चैप्टर होने वाला बच्चों आप लोग का चैप्टर नंबर बारह, है ना? चैप्टर नंबर बारह होने वाला है, ओके? आवाज़ आ रही? हाँ। उर्दू का चैप्टर नंबर बारह कंटिन्यू चलेगा, उर्दू लास्ट हो जाएगा, तब फिर नॉन हिंदी पढ़ाएँगे, तब फिर संस्कृत गौधुली जो होगा मैं पढ़ा दूँगा, ठीक है ना? तो अभी हम इसको पढ़ने वाले हैं। तो जिसका पीछे का छूटा हुआ है तो प्ले लिस्ट बना हुआ है, वहाँ पे जाकर चेक कर लीजिएगा और पहले पूरा पढ़ लीजिएगा। अगर उर्दू में आपको 95 के आसपास नंबर लाना है 95 प्लस बोले, है ना, इसके करीब अगर नंबर लाना है तो आप इसको पढ़ लीजिएगा। चलो, ओके, आवाज़ मेरी क्लियर जा रही है बच्चों सबको? गुड आफ्टरनून गुड आफ्टरनून, वालेकुम अस्सलाम। ठीक है, आइए आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं, पढ़ने वाले हम लोग आज Fahmida Aur Manjhli Beti Hamida ki Guftagu, ये एक नॉवेल है। क्या है? एक नॉवेल है, एक नॉवेल है। नॉवेल समझते हैं, उर्दू में भी नॉवेल ही बोला जाता है, हिंदी में बोलते हैं उपन्यास। हिंदी में क्या बोलते हैं? उपन्यास, उपन्यास बोलते हैं हिंदी में। पंखा कम कीजिए आयन, हिंदी में क्या बोलते हैं? फैन कम करो, उपन्यास, ठीक है ना। और ये जो आज जो उपन्यास पढ़ने वाले हैं पूरा बनवा, हाँ, डिप्टी और Manjhli Beti Hamida की जो गुफ्तगू है, ठीक है ना, उसका जो नॉवेल है आज है वो पढ़ने वाले डिप्टी नज़ीर अहमद के जो लिखा है ये, और ये जो है ना छोटी सी मतलब बात उठाए एक नॉवेल से, जो नॉवेल जो हम लोग पढ़ने वाले हैं, ये जो नॉवेल है ना, ये नॉवेल है तौबतुन नसू। क्या है? तौबतुन नसू, तौबतुन नसू, ठीक है। इस नॉवेल का थोड़ा सा झलक दिखलाया गया इस चैप्टर में। नॉवेल क्या होता है इसके बारे में हम लोग डिटेल से पहले चर्चा कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग नज़ीर अहमद के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है ना। चलिए, आप लोगों ने अफसाना पढ़ा है ना, आप लोगों ने अफसाना पढ़ा, याद है आपको? आपने पढ़ा अफसाना। अफसाना में क्या होता था पता आपको? अफसाना में आप लोग, आप लोगों ने पढ़ा अफसाना, है ना। अफसाना में क्या पढ़ा? अफसाना में जो एक मुख्तसर कहानी, क्या? मुख्तसर कहानी, मुख्तसर कहानी होता है, मुख्तसर कहानी, किसी भी जिंदगी, किसी की जिंदगी का एक पहलू है ना, उसको बोलते हैं क्या? मुख्तसर कहानी बोलते हैं। किसी भी जिंदगी का एक पहलू बोलते हैं, उसको बोलते हैं मुख्तसर कहानी। ओके, मुख्तसर कहानी, ठीक है ना। चलो तो ओके, तो मुख्तसर कहानी के बारे में पढ़ते हैं। तो हम लोग जो पढ़े हैं, हम लोग जो पढ़े हैं ये है ना, ये जो हम लोग पढ़े हैं, ये जो पढ़े अफसाना, जिसे पढ़े हम लोग आज बहुत सारे चैप्टर पढ़े हैं मुख्तसर कहानी के बारे में। तो इसमें होता क्या था बच्चों, किसी की भी जो मुख्तसर कहानी, किसी भी की ज़िंदगी का एक पहलू उठा करके इस अफसाना में पेश किया गया था। जैसे आपने पढ़ा कटी हुई शाख, है ना, आशियाना, इसके बारे में पढ़ा आप लोगों ने, ओके, याद है आप लोग को? ओके, ठीक है ना।
चलिए ठीक है, ओके, ध्यान दीजिए, ध्यान से देखिए, यहाँ पे इस चैप्टर को हम लोग खत्म करने वाले हैं। और अब जो हम लोग पढ़ने वाले हैं अफसाना, क्या अफसाना के बारे में पढ़ने, सॉरी नॉवेल पढ़ने वाले, क्या नॉवेल पढ़ने वाले, नॉवेल, नॉवेल मतलब इसका डिटेल्स नहीं, आप नॉवेल को डिटेल्स पढ़ोगे इसके लिए तो आपको ट्वेल्थ में जाना पड़ेगा। और नॉवेल आपके किताब में ना नॉवेल का छोटा सा झलक दिया दिखलाया गया, ठीक है ना। तो ये नॉवेल क्या होता है, पूरी जिंदगी की कहानी है, समझो, समझ, नॉवेल जो होता है पूरी जिंदगी की कहानी, पूरी जिंदगी की कहानी है ना, पूरी जिंदगी का जो है जिंदगी की कहानी है बोले, सिंपल सा लफ्ज में बोले पूरी जिंदगी की कहानी, मतलब कब से इंसान जब से इंसान पैदा हो जब तब तक मरा, उसके बीच में जितने सारे बातें इंपॉर्टेंट, जो भी मेन मेन बातें हो वो पेश आया, वो एक मोटी किताब बन जाती है नॉवेल। और अफसाना क्या होता है, तो दो तीन चार पन्नों में मुख्तसर जो है, है ना, दो तीन चार पन्नों में जो कहानी होती है उसको बोलते हैं अफसाना, ठीक है। तो नॉवेल पढ़ेंगे हम लोग। नॉवेल में जो हम लोग पढ़ने वाले हैं, देखो नॉवेल के बारे में जो पढ़ने वाले हैं तो सबसे पहले जानेंगे ये नॉवेल जो है ना मगरबी अदब की देन है। सवाल बनेगा नॉवेल कहाँ से आया भाई, नॉवेल कहाँ से आया, तो मगरबी अदब है ना, मगरबी, पश्चिमी, पश्चिमी, हाँ मगरबी किसकी देन है, मगरबी अदब की देन है, यानी कि मगरबी अदब से जो है निकल के आया, जो अंग्रेज इंग्लैंड तरफ जो होता है ना वो उधर मगरबी, उधर से निकल करके आया है। नॉवेल के इज्जाए तरकीबी क्या है, इस नॉवेल में क्या क्या इस्तेमाल किया जाता है, इस नॉवेल में प्लॉट होना जरूरी होता है, किरदार होता है, एक माहौल तैयार होता है, समझे ना, एक प्लॉट मतलब जमीनी स्तर पे, ठीक है ना, एक कुछ, कुछ ना कुछ किरदार होता है, उसमें माहौल भी तैयार किया जाता है, मुकालमा मतलब जो है कलाम वगैरह, जज्बात निगारी भी होता है, फलसफा होता है, हयात, जबान, ये सब जो है इसके समझो पहलू है, ये सब चीज को जो है ना देखे, ये सब चीज को जो है ना उस नॉवेल में बयान किया जाता है, समझे ना। इस नॉवेल में कोई भी जब नॉवेल लिखा जाता है तो उसमें ये सब बातें उसमें आती है, यानी कि प्लॉट, तो प्लॉट के बारे में पूरा जिक्र होता है, किरदार, तो पूरा किरदार के बारे में उसको शो किया जाता है, ठीक है ना, मुकालमा, माहौल, ये सब कुछ दिखाया जाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जब नॉवेल की जब बात आती है तो डिप्टी नजीर अहमद का नाम पीछे नहीं रह सकता है। डिप्टी नजीर अहमद को बोलते हैं उर्दू का पहला नॉवेल, नॉवेल निगार। क्या किसको बोलेंगे, उर्दू का पहला नॉवेल निगार किसको बोलेंगे बताओ, उर्दू का, हाँ उर्दू का पहला, उर्दू का पहला अगर नॉवेल निगार किसको बोला गया है तो किसको बोलेंगे, सवाल बनेगा किसको बोलेंगे, डिप्टी नजीर अहमद। किसको बोलेंगे जी, कमेंट करो, डिप्टी नजीर अहमद को बोलेंगे, डिप्टी नजीर अहमद को उर्दू का पहला नॉवेल निगार बोलेंगे, ठीक है ना। और इन इन्होंने बहुत सारा नॉवेल लिखा, बहुत सारा नॉवेल लिखा है ना, जैसे आपका जो चैप्टर है तौबतुन नसू है ना, उसी से नॉवेल अभी थोड़ी बातें जो है, एक तौबतुन नसू का एक पॉइंट जो है आपकी किताब में दिया गया है। बताया जाता है बीसवीं सदी की इब्तिदा में उर्दू नॉवेल के नए ओहदे का आगाज हुआ। सवाल आएगा कि किस सदी से उर्दू के नॉवेल नए नॉवेल का आगाज हुआ, नए प्रकार से, नए तरीके से नॉवेल को लिखना, हाँ वेरी गुड, उर्दू को नए तरीके, उर्दू जो नॉवेल है उसको नए तरीके से दिखाना, नए तरीके से, है ना, हाँ नए तरीके से दिखाना, तो किस सदी से शुरू हुआ, बीसवीं सदी से, ठीक है ना। अगर आपसे पूछा जाएगा उर्दू urdu novel के नए अहद का आगाज, मतलब नए दौर का आगाज, नए दौर का आगाज कब हुआ? तो बीसवीं सदी से हुआ है। अब कुछ नॉवेल निगार का नाम जानते हैं, क्योंकि इनका जो है ना बहुत बड़ा रोल रहा है, नॉवेल निगारों का बहुत बड़ा रोल रहा है। अब जैसे जैसे नॉवेल आगे बढ़ते चला गया, लोग इसमें जो है दिलचस्प लेते चले गए। जैसे यहाँ पे कुछ मैंने नॉवेल निगार का नाम लिखा है, उनमें से बहुत को आप जानते भी होंगे, बहुत बारे में आपने पढ़ा भी होगा। जैसे देखिए यहाँ पे डिप्टी नजीर अहमद का पहला नाम आता है, है ना, हाली हो गया, पंडित सर, पंडित रतननाथ सरसार हो गया है, मिर्जा सौ, मिर्जा सौदा, हम्म, मिर्जा हादी रुसवा, प्रेमचंद के बारे में जानते हैं, साद अजीमाबादी, इस तरह से बहुत सारे नॉवेल निगारों ने नॉवेल लिखा और इस नॉवेल की दुनिया में अपना कदम जमा करके जो है बहुत ज़्यादा फेमस हुए, मशहूर हुए और एक नया जो है अदब पेश किया, ठीक है ना। चलो, तो हम लोग जो इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, इस चैप्टर में हम लोग पढ़ने वाले हैं डिप्टी नजीर अहमद का नॉवेल। क्या पढ़ने वाले हैं? हालांकि पूरा तो है नहीं, हाँ, डिप्टी, डिप्टी नजीर, मैं क्या लिख रहा हूँ, डिप्टी नजीर अहमद का नॉवेल, एक नॉवेल है, बताओ, एक नॉवेल है, उसका नाम क्या है? तौबतुन नसू। क्या नाम है? तौबतुन। आपसे सवाल पूछेगा भाई कि तौबतुन नसू के लिखने वाले कौन है? तौबतुन नसू, तौबतुन नसू के लिखने वाले कौन है? कौन है? तो डिप्टी नजीर अहमद जो है इसके क्या है? मुसन्निफ है। क्या है? मुसन्निफ है। तौबतुन नसू के कौन है? मुसन्निफ कौन है? डिप्टी नजीर अहमद, ठीक है, ओके। चलो आगे क्या बोलता है? हाँ, तौबतुन नसू के कौन है? मुसन्निफ। ठीक है यार, तुम लोग खाली सलाम ही करते रहोगे, हो गया, ठीक है, वालेकुम सलाम। आंसर दो, जवाब दो यार, तुम लोग सिर्फ सलाम करने पे लगे हो, जवाब दो जो मैं सवाल पूछ रहा हूँ, ठीक है ना। तो डिप्टी नजीर अहमद, डिप्टी नजीर अहमद को उर्दू का पहला नॉवेल निगार बोला गया है और इन्होंने बहुत सारा नॉवेल लिखा है। उनमें से एक नॉवेल तौबतुन नसू बहुत ज़्यादा मशहूर रहा है और उन्हीं में से, उन्हीं में से, उन, यही, यही तौबतुन नसू में से जो है एक पार्ट उठाया है जिसमें बोला गया है Fahmida Aur Manjhli Beti Hamida की गुफ्तगू। फहमीदा है ना, Fahmida Aur Manjhli Beti Hamida की गुफ्तगू, ठीक है। तो मतलब, Fahmida Aur Manjhli Beti Hamida की गुफ्तगू, नसू, नसू एक आदमी का नाम रहता है चैप्टर में, हम चैप्टर बताएंगे थोड़ा सा, है ना। उसमें फहमीदा और मंझली बेटी आपस में, मतलब माँ बेटी है ये, आपस में गुफ्तगू करता है, पढ़ाई को, इल्म के लेकर के, है ना, एजुकेशन के लेकर के, है ना, ये गुफ्तगू करता है, ठीक है। चलो अब इसमें बारे में जानते हैं, पहले नजीर अहमद के बारे में जानते हैं, चूंकि सवाल आपसे बनेगा नजीर अहमद के बारे में सवाल बनेगा। नजीर अहमद की इब्तिदाई पैदाइश कब हुई थी? आठ दिसंबर अठारह सौ छत्तीस को। कब हुई थी? याद रखिए अठारह सौ छत्तीस में, अठारह सौ छत्तीस ईस्वी में, अंग्रेजों का दौर चल रहा था उस समय, है ना। अठारह सौ छत्तीस ईस्वी में नजीर अहमद की पैदाइश हुई थी। कहाँ हुई थी? बिजनौर में। कहाँ? बिजनौर। बिजनौर कहाँ पड़ता है बताओ जरा, किस राज्य में पड़ता है ये बताओ। बिजनौर किस राज्य में पड़ता है? बिजनौर बताइए आप लोग कमेंट करके, बिजनौर कहाँ पड़ता है? अफजलगढ़ परगना की बस्ती है ना, कोरेटर में, बताओ कोरेटर में। तो बताओ बिजनौर कहाँ पड़ता है? बिजनौर कमेंट करो सारे बच्चे, सारे, सारे बच्चे कमेंट करेंगे बिजनौर कहाँ पड़ता है। हाँ।
ठीक है, वाह क्या बात है यार, वेरी गुड। ठीक है, तो बिजनौर, हाँ अठारह सौ छत्तीस में बिजनौर में पैदाइश हुई थी। उनके वालिद का नाम क्या था? सादत अली। क्या ना सवाल बोलेगा, नजीर अहमद के वालिद का नाम क्या था? सादत अली। क्या नाम था? सादत अली, अली था। नजीर अहमद की जो इब्तदाई तालीम जो गांव में हुआ, गांव के मकतब में, जैसे हर कोई का होता है लगभग लगभग है ना, गांव के मकतब में सबका पढ़ाया होता है लगभग लगभग। बोला कि अपने वालिद सादत अली की अरबी फारसी वहीं सीखा। अरबी और फारसी की पैदाइश कहाँ पर था? यूपी में पड़ता है। वेरी गुड। बिजनौर जो है ना, बिजनौर कहाँ पड़ता है? यूपी में पड़ता है। उत्तर प्रदेश में बिजनौर है, उत्तर प्रदेश में बिजनौर है। और इन्होंने अरबी और फारसी किससे सीखा? अपने वालिद से। किससे? वालिद से। वालिद कौन थे? सादत अली। ठीक है ना। आगे बोलता है कि नजीर अहमद आला तालीम हासिल करने के लिए दिल्ली गए। कहाँ गए? मतलब हायर एजुकेशन प्राप्त करने के लिए दिल्ली गए। प्रिंसिपल कारगिल के तवस्सुत से 1845 में वो दिल्ली कॉलेज में दाखिल हो गए थे। यानी कि दिल्ली कॉलेज में 1845 में दाखिला लिया, उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अठारह तक दिल्ली में मुकीम रहे, मतलब अठारह तक दिल्ली में रहे, है ना। मौलवी अब्दुल खालिक की पोती से उनकी शादी हुई थी। किससे? पोती से हुई शादी। इनका नाम तो नहीं दिया हुआ है। तो मौलवी अब्दुल खालिक के पोती से उनकी शादी हुई थी। आगे बोलते तेरह साल की उम्र में उनके वालिद का इंतकाल हो गया। यानी कि जब डिप्टी नजीर अहमद है ना तेरह साल के थे तभी जो है उनकी वालिद का इंतकाल हो गया। और बोलता है कि इसी दरमियान क्या बोलता है, इसी दौरान उन जो गदर चल रहा था ना, गदर पता ना, अठारह का गदर पता आप लोग को, उसी दौरान जो है अठारह का गदर का वाकया पेश होता है। गदर अठारह का वाकया क्रांति है ना, अठारह की क्रांति वही गदर बोला, गदर मतलब क्रांति। तो उसी समय जो है हाँ अठारह की क्रांति का जो वाकया पेश आया था। आगे बढ़ते हैं, बोलता है किसी तरह वो दिल्ली आ गए और तसनीफ व तालीफ में मशहूर, मतलब पढ़ने लिखने में जो है, लिखने में पढ़ने में जो है पूरा मशरूफ रहे। बोलता डिप्टी नजीर अहमद को उर्दू का अव्वलीन नॉवेल निगार तस्लीम किया गया है। ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट, अव्वलीन नॉवेल मतलब डिप्टी नजीर अहमद का पहला नॉवेल निगार अगर बोलेगा उर्दू का पहला नॉवेल निगार कौन है? डिप्टी नजीर अहमद है। मुरतुल उरूस की अशात अठारह सौ उनहत्तर में, देखिए ये इनका हाँ और रहा है मुरतुल उरूस। क्या? मुरतुल उरूस। सवाल पूछेगा मुरतुल उरूस जो है किसका नॉवेल है? तो डिप्टी नजीर अहमद का उन्नीस अठारह सौ उनहत्तर में जो ये शाये हुआ था। तो इनकी पैदाइश कभी थी बताओ जरा? 1836 में। देखो 1836 में, अठारह सौ उनहत्तर में इनका ये आया, 1836 में इनकी पैदाइश हुई थी। कितना साल हुआ देखो तो, देखो तैतीस साल। तो तैतीस साल में इन्होंने जो नॉवेल लिखा है, है ना, कौन था? मुरतुल उरूस। I think इसका पहला नॉवेल होगा। आगे बोलता है उस नॉवेल के दो किरदार अकबरी और असगरी। इस नॉवेल में दो किरदार है, अकबरी और असगरी, ठीक है ना, अब भी जिंदा किरदार है, मतलब बहुत अच्छा उन्होंने जो लिखा। उसके बाद बताता, उसके बाद उन्होंने बताता क्या कि अठारह सौ बहत्तर में उनका नॉवेल, नॉवेल क्या है, निबातुन, निबातुन उनूस, निबातुन उनूस शाये हुआ था। इस नॉवेल में तालीम पर खास जोर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, बोलता है इस नॉवेल फिर बोलता तौबतुन नसू की असात अठारह सौ सतहत्तर में हुई थी। सवाल बनेगा, नजीर अहमद का पहला नॉवेल कौन था? बताओ जल्दी से कमेंट करके, नजीर अहमद का पहला नॉवेल कौन था? नजीर अहमद का पहला नॉवेल था मुरतुल उरूस। कौन था? मुरतुल उरूस, जो अठारह सौ उनहत्तर में शाये हुआ था। इसके बाद उतना इंपॉर्टेंट नहीं, उतना इंपॉर्टेंट ये है कि तौबतुन नसू, तौबतुन नसू जो है कब शाये हुआ था? अठारह सौ सतहत्तर में, ठीक है ना। अफसाना फसाना मुब्तला अठारह सौ पचासी में शाये हुआ और इसका नॉवेल का नाम है इब्नुल वक्त। ये भी आता है इब्नुल वक्त, किसका नॉवेल है? डिप्टी नजीर अहमद का। ये सवाल पूछा है। अच्छा, अभी आपको मैं सवाल भी दिखा दूंगा, ठीक है ना, सवाल भी करा दूंगा इससे, इसके बारे में। बोलता है इनका अफसाना है, बोलता है नजीर अहमद का आखिरी नॉवेल, देखिए इनका आखिरी नॉवेल यहाँ पे दिया गया है, नजीर अहमद का आखिरी नॉवेल कौन है? देखिए ये सब शुरू वाला नॉवेल और आखिरी नॉवेल याद रखना है। उनका आखिरी नॉवेल कौन था? कौन था? रोया क्या है? रोयाए सादका, सादिका। देख लेता हूँ क्या सही है कि नहीं, मेरे ख्याल से कुछ टाइपिंग में मिस्टेक उस्टेक हो गया तो दिक्कत हो सकता है। ठीक है, हम्म, रोयाए सादिका, ठीक है, ठीक है, रोयाए सादिका, और जो अठारह सौ चौरासी में ये जो शाये हुआ था। नेक्स्ट यहाँ पे दिया हुआ है कि चौहत्तर साल की उम्र में उनका फालिज का बीमारी हो गया था और फिर जो है फालिज की वजह से जो है उन्नीस सौ दस में उनका इंतकाल हो गया था। तो अठारह सौ छत्तीस में आप इसमें इंपॉर्टेंट क्या है? इसमें इंपॉर्टेंट है कि नॉवेल, हाँ, डिप्टी नजीर अहमद की पैदाइश कब हुई थी बताओ, कब हुई थी पैदाइश? इसकी पैदाइश कब हुई थी? इसकी पैदाइश हुई थी अठारह सौ उनहत्तर में इसकी पैदाइश हुई थी। और कहाँ हुई थी? बिजनौर में। कहाँ हुई थी? बिजनौर, मतलब यूपी में हुई थी इनकी पैदाइश। फिर उन्नीस सौ दस में इनका जो इंतकाल, इनकी मौत कब हुआ था? उन्नीस सौ दस में होता। कहाँ? उन्नीस सौ दस में, उन्नीस सौ दस ईस्वी में इनका इंतकाल हो गया था। इनके वालिद का नाम इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। और फिर इन्होंने कौन कौन सा नॉवेल लिखा, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे यहाँ पे कुछ है नहीं। अब हम देखते हैं चैप्टर। चैप्टर में क्या है? चैप्टर जो आपको लिया गया है, चैप्टर जो आपको दिया गया है वो कौन है? यही चैप्टर है। तब तो नसू से उठाया गया Fahmida Aur Manjhli Beti Hamida की गुफ्तगू। इसको जब पढ़ोगे, इस चैप्टर में आप पढ़ोगे तो इसमें कुछ कुछ खास खास बातें जो आपसे सवाल पूछा जाता है, ठीक है ना, सवाल पूछा जाता है। <clears throat> देखिए तौबतुन नसूह जो है ना, इसमें जो है बीवी Fahmida Aur Manjhli Beti Hamida की गुफ्तगू है। यानी कि इस नॉवेल में, इस नॉवेल में, इस नॉवेल में कौन है? बोलता तौबतुन नसू का एक इक्तिबास लिया गया। नसू, इसमें कौन है? नसू, नसू जो है, तो नसू की बीवी, बताइए, ध्यान, सवाल बनेगा इसलिए मैं बता रहा हूं यहाँ पे। नसू की बीवी, नसू की बीवी यहाँ पे कौन है? यहाँ पे नसू की बीवी फहमीदा है। कौन है? फहमीदा। बताइए जल्दी से, सवाल बनेगा, नसू की बीवी कौन है? नसू की बीवी कौन है? फहमीदा। और इसकी मंझली बेटी है ना।
मंझली बेटी, मंझली बेटी कौन है? हमीदा, हमीदा। अब सवाल बनेगा फहमीदा हमीदा की कौन है? फहमीदा हमीदा के कौन है? माँ है। और नसू हमीदा के कौन है? बाप है, वालिद है, ठीक है ना। न, हमीदा नसू की कौन है? बेटी है, मतलब <laughs> नसू की बीवी, ये शौहर बीवी है, नसू की बीवी फहमीदा है, ठीक है ना। तो सवाल बनेगा, तो जब नसू की बीवी फहमीदा है तो दोनों की बेटी हमीदा है, है ना, यानी कि हमीदा के वालिद साहब नसू है, हमीदा की वालिदा है फहमीदा, ठीक है ना। फहमीदा हमीदा की कौन है? माँ है। नसू हमीदा की कौन है? वालिद साहब है, ठीक है। ऐसे सवाल बनेगा। हमीदा नसू की कौन है? बेटी है, ऐसे सवाल बनेगा, ठीक है। तो कंफ्यूजन मत होना, ठीक है। हम्म, तो ये दोनों जो है ना आपस में गुफ्तगू करते हैं, आपस में गुफ्तगू करते हैं। क्या गुफ्तगू करते हैं? गुफ्तगू करते हैं, ये जो गुफ्तगू करते हैं आ, पढ़ाई के लेकर के, कि जैसे ये मतलब इस्लामिक एजुकेशन के बारे में कि नमाज रोज़ा इस टाइप से जो है बातें करते हैं कि लोग खड़े होकर कैसे हाथ बांधते हैं, क्या करते हैं, मतलब छोटी बेटी से सवाल करती है माँ से, और ये जो माँ जो उसको प्यार से समझाती है। जैसे आज के दौर में अगर आप अम्मी से पूछ लीजिए, अम्मी हाथ बांध के कैसे क्या करते हैं, अब्बू जान ऐसे हाथ बांधते हैं, ऐसे उठाते हैं और फिर यहाँ पे हाथ बांधते हैं, इधर करते हैं, तो अम्मी गुस्सा हो जाएगी तुमको मालूम नहीं है क्या करते हैं। लेकिन मछली मंझली बेटी हमीदा ऐसे सवाल करते हैं एकदम उल्टा पुल्टा, हाँ कि अब्बू चुपचाप से क्या मतलब मुंह बंद बिना आवाज़ के पढ़ते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, नमाज करते, कभी सजदा जाते हैं, झुकते हैं, कभी खड़े होते हैं, कभी हाथ बांधते हैं। तो इन सभी सवाल को जवाब देता है फहमीदा, ठीक है ना। इसके जितने सारे नॉवेल है वो जो है तालीम पे, यानी कि नज़ीर अहमद का जितना सारा नॉवेल लिखा हुआ है लगभग लगभग तालीम के बारे में, है ना, बेटियों के बारे में नॉवेल लिखा हुआ है, तालीम के बारे में नॉवेल लिखा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ कुछ यहाँ पे और बताया गया, ज्यादा डीपली अगर जाते हैं तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है, यहाँ पे नसू की बड़े बेटे का नाम कलीम है, इसका एक बेटा है, उसका बड़े बेटे का नाम कलीम है। हालांकि सवाल अभी नहीं सब पूछा है कभी, लेकिन मेनली पूछ लेते बड़े बड़े बेटे का नाम, बड़े बेटे का नाम क्या है? कलीम है, कलीम इनके बड़े बेटे का नाम है, ठीक है। हम्म ठीक है। आगे एक लड़की है, एक आलिया भी है, कलीम की राह, इसके एक बेटी भी, एक और बेटी है, जैसे मंझली बेटी है ना, इस तरह से और बहन इसकी आलिया, आलिया नाम की एक लड़की है, उसको बोलता है। जबकि नसू का दूसरा लड़का, इसका पहला लड़का कलीम है, पहला भाई कलीम है, दूसरा भाई सलीम है, ठीक है ना, सलीम है, ये नाम रहता है इसका, ओके। और हमीदा और सालेहा, एक और लड़की है सालेहा नाम की, ठीक है ना, सालेहा नाम की। तो ये सब जो है बारे में इसमें गुफ्तगू वगैरह होता है। तो इसमें मैं मुफ आपसे जो सवाल पूछेगा फहमीदा, हमीदा, नसू, यही सवाल पूछेगा, ठीक है ना, ये सवाल पूछेगा। जैसे आप आपको मैं दिखाता हूँ सवाल, जो सवाल पूछता है एग्जाम में, वो मैं भी आपको सवाल दिखाता हूँ, ठीक है ना। एक मिनट वेट करें।
चलिए देखिए सवाल यहाँ पे, आइए देखिए सवाल आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, थोड़ा छोटा टाइप का है, आपको बड़ा करते देखते हैं बड़ा होता कि नहीं। देखिए दिख रहा है आपको? क्या आपको सवाल यहाँ पे दिख रहा? बोलो, क्या आपको सवाल दिख रहा है यहाँ पे? आइए सवाल लगाते हैं ना, एक एक सवाल लगाते हैं यहाँ पे, देखते हैं कैसा कैसा सवाल है। सवाल देखें यहाँ पे, सवाल क्या बोलता है बच्चों? सवाल बोलता है यहाँ पे, डिप्टी नजीर अहमद की पैदाइश किस जिला में हुई? जिला का नाम पूछता क्या हो जाएगा? बिजनौर। जिला कहाँ हुई थी? बिजनौर में इसकी पैदाइश हुई। दिख रहा है आपको यहाँ पे? मैं थोड़ा देख लेता हूँ स्क्रीन पे। हाँ दिख रहा होगा, दिख रहा ना? चलो दिख रहा है, ठीक है। देखो इसको ब्लॉक करो तो तौफीक आलम करके लड़का ब्लॉक होगा। उसके बाद देखो सवाल यहाँ पे, नजीर अहमद का ताल्लुक, नजीर अहमद का ताल्लुक उर्दू नसर के किस नफ्स से है? तो नजीर अहमद क्या लिखता है? दास्तान, अफसाना, नॉवेल, क्या लिखता है? नॉवेल लिखता है। ओके, नॉवेल लिखता है। ओके, नेक्स्ट सवाल यहाँ पे है, नजीर अहमद की पैदाइश कब हुई? नजीर अहमद की पैदाइश कब हुई थी? देखिए बताइए, अठारह सौ अठारह सौ पैंतीस, अठारह सौ छत्तीस, अठारह सौ सैंतीस, अठारह सौ अड़तीस, क्या हो जाएगा? अठारह सौ छत्तीस में, है ना? अठारह सौ छत्तीस में, याद रखिएगा अठारह सौ छत्तीस में पैदाइश हुई थी और उन्नीस सौ दस में इनका इंतकाल हुआ था। ओके, उन्नीस सौ दस में इनका इंतकाल हुआ था। ठीक है, एक बात तो, एक बात तो तय है बच्चों, एक बात तो तय है, जब आपको मैं लेक्चर पढ़ाता हूँ तो बच्चे में उतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं रहता, लेकिन सबसे मेन चीज़ में आपका इंटरेस्ट नहीं रहता है। लेकिन जब आपके लिए फोकस करता हूँ ना, बस एकदम बउआ वाला ऑब्जेक्टिव ला देता हूँ नॉर्मल, तो वहाँ पे आपका बहुत ज़्यादा भीड़ रहता है और लगता भी है कि इसी तरह से किया जाए, लेकिन हम चाहते हैं कि पहले एक बार हम कर ले, बस ज़्यादा नहीं, इस चैप्टर खत्म हो जाए उसके बाद इस पर फोकस किया जाएगा, सिर्फ ऑब्जेक्टिव किया जाएगा, है ना। तो आपको पहले लेक्चर हम पढ़ाते हैं, तो मेन चीज़ यही है, अगर आप इसको पढ़ते हो तो ऑब्जेक्टिव ऑटोमेटिक क्लियर होता है। लेकिन आप बच्चे को ऐसा मानसिकता बना हुआ है कि जब जहां पे ऑब्जेक्टिव सवाल बनेगा वहीं पे घुस जाएंगे और फटाफट ए बी सी डी करते रहेंगे, लेकिन मेन जो पढ़ना वो नहीं पढ़ेंगे, है ना। बच्चों का ये मनसा बना हुआ है, तो हम लोग भी, टीचर लोग भी यही सोचेंगे, बिल्कुल सही बात, चूंकि मजा तो इसी में यार, हाँ, अरे अपने को फायदा क्या है, है ना, कि आप लोग को यूं ही बताते चल जाए। उनके वालिद का नाम क्या था? सादत अली। क्या नाम था? सादत अली था, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। नजीर अहमद आला तालीम हासिल करने के लिए कहाँ गए थे? तो आला तालीम हासिल करने के लिए कहाँ गए थे? दिल्ली गए थे। देखिए जब आप पढ़ते हैं ना, जब आप, जब आप चैप्टर को पढ़ते हैं ना, तो आपको रटने उठने का कहानी नहीं रहता है, रटने का तो कहानी ही नहीं रहता, रटने का सीनशॉट नहीं रहता, आराम से आप बना पाएंगे आराम से जब आप चैप्टर को पढ़ते हो तो। नजीर अहमद ने दिल्ली से किस, किस कॉलेज में दाखिला लिया बताओ? दिल्ली के किस कॉलेज में? तो दिल्ली के दिल्ली ही कॉलेज में उन्होंने दाखिला लिया था, दिल्ली के दिल्ली ही कॉलेज में दाखिला लिया था। आगे क्या बोलता है आप?
क्या है यार? पे, टेंपल टेंपल साहब, कौन टेंपल साहब यार? नजीर अहमद ने किस शोबा में मुलाजमत शुरू किया? तालीम, माशियत, डाकखाना, हॉस्पिटल। तो देखो यहाँ पे तालीम, माशियत, हॉस्पिटल तो होगा नहीं, डाकखाना होगा नहीं, यहाँ पे तालीम ही होना चाहिए। कंफर्म मैं नहीं हूँ, देख लेना आप, ठीक है ना। तालीम होना चाहिए यहाँ पे राइट आंसर, क्योंकि इसका लगाव जो है उन्हीं से रहा है, तालीम से रहा है, तो तालीम इसका आंसर होना चाहिए, ठीक है ना। चलिए आगे सवाल बोलता है, नजीर अहमद ने कितने रुपये माहवार पर मुलाजमत शुरू किया? तो भाई साहब इसके बाद हालांकि किताब में जिक्र नहीं किया हुआ है, किताब में जिक्र नहीं दिया हुआ है कि नजीर अहमद ने कब कब शुरू किया, कब ये पढ़ा, कब ये पढ़ा, किताब में जिक्र नहीं किया हुआ है, इसलिए यहाँ पे इसका जो है आंसर यहाँ पे सटीक नहीं मिल पा रहा। एक मिनट मैं कोशिश करता हूँ इसका आंसर देने के लिए, वेट करो वेट करो, दिमाग में बातें रहती है ना ना दिमाग से बातें निकल जाती है। चलो ठीक है, मैं बताता हूँ इसका, बताता हूँ, चलो इसका मैं आंसर बताता हूँ, चलो। हम्म। उसका सही था ये होता चालीस रुपये, ठीक है ना। चालीस रुपये जो है ना मुलाजमत शुरू किया जब उस टाइम चालीस रुपया था, महीना में चालीस रुपया मिलता था नजीर अहमद को। नजीर अहमद का तबादला कानपुर के किस ओहदे पर हुआ था? तबादला हुआ था, हालांकि इस सवाल पूछेगा नहीं चूंकि चैप्टर में नहीं दिया हुआ है ना। डिप्टी इंस्पेक्टर के रूप में जो है इनका तबादला हुआ था, डिप्टी इंस्पेक्टर, ठीक है ना। आगे बोलता है फहमीदा नसू की कौन थी? देखिए ये सवाल वीवीआई सवाल है जो आपके किताब में दिया हुआ है ना। देखिए आपके सिलेबस में जो आपके सिलेबस में जो दिया हुआ है वो एकदम 99% की पूछेगा, एक आध सवाल उठा पुठा के इधर उधर दे देगा, कह नहीं सकते हैं। लेकिन जैसे नजीर अहमद के बारे में जितना बातें लिखी हुई है ना उतने ही पूछेगा, मतलब उसका डीपली और नहीं जाएगा। जैसे इसमें सवाल अभी था ना कि कौन सा मुलाजमत इख्तियार किया, उतना डीपली दिया हुआ नहीं तो पूछेगा नहीं भी नहीं। तो आपको जब सवाल आ गया तो हम आपको यहाँ पे थोड़ा सा हिंट लेके आपको बताते हैं। आगे बोलता है न, हमीदा कौन थी? बेटी थी, है ना। हमीदा कौन थी? नसू की बेटी थी। तो नॉवेल तौबतुन नसू के मरकजी किरदार कौन है? इसका मेन है कौन है? तो नसू है मेन हीरो कौन है इस नॉवेल का? मेन किरदार कौन है? नसू है, है ना, नसू। चलिए आगे बोलता है क्या, उर्दू में पहला नॉवेल निगार किसे कहा गया? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। उर्दू का पहला नॉवेल निगार अगर बोला जाए तो डिप्टी नजीर अहमद को बोलने में कोई दिक्कत नहीं है, डिप्टी नजीर अहमद को। बोलता है हमीदा फहमीदा की कौन थी? देखिए सवाल आ गया ना, हमीदा कौन थी? हमीदा फहमीदा की कौन थी? हमीदा हमीदा कौन थी? याद है फहमीदा और उसकी Manjhli Beti की गुफ्तगू। तो हमीदा फहमीदा की कौन थी? हमीदा थी फहमीदा की बेटी थी। कौन थी? बेटी थी। चलिए आगे बोलता है डिप्टी नजीर अहमद किस नॉवेल के मुसन्निफ है? देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया, किस कौन सा नॉवेल लिखा है? तौबतुन नसू, गोदान, अमराव जान, शिकस्त। तो तौबतुन नसू उन्होंने लिखा है, ठीक है ना। अच्छा आगे बोलता है सवाल देखो घुमा के क्या बोलता है कि तौबतुन नसू जो है ना, तौबतुन नसू जो है नॉवेल जो है किसका है, किसका है ये नॉवेल, किसका लिखा हुआ है ये पूछना, नॉवेल जो है किसका है, ये नॉवेल किसका है, लिखने वाले कौन है?
बोलता है तौबतुन नसू का किसका नॉवेल है? तो आपको पता ही तौबतुन नसू का नॉवेल कौन है? डिप्टी नजीर अहमद। ये सब सवाल पूछेगा, इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है ना। शामिल निसाब इकतबास के किस नॉवेल से लिया गया है? जो अभी आप चैप्टर जो है Fahmida Aur Uski Manjhli Beti Hamida की जो गुफ्तगू जो चैप्टर है वो चैप्टर किससे लिया गया है? तो लिया गया है तौबतुन नसू से। अब देखिए यहाँ पे, देखिए यहाँ पे अमर इब्नुल वक्त हो गया, तौबतुन नसू हो गया, अम, मुरतुल उरूस हो गया, रुआए सादिका, इस चारों के चारों ये जितने सारे नॉवेल है, इस किसका नॉवेल है? ये नॉवेल है नजीर अहमद का, ठीक है ना, याद कर लीजिएगा, नजीर अहमद का चारों नॉवेल है। तो ये इस, इसमें से जो इंपॉर्टेंट है, इब्नुल वक्त पूछता है एग्जाम में तौबतुन नसू और मुरतुल उरूस। सवाल आपको दो नंबर वाला सवाल में पूछेगा कि डिप्टी, डिप्टी नजीर अहमद के दो नॉवेल का नाम लिखिए, तीन नॉवेल का नाम लिखिए, तो आपको ये लिख देना पड़ेगा, ठीक है। चलिए ठीक है, नेक्स्ट पढ़ते हैं। यहाँ पे सवाल आएगा, नजीर अहमद ने किसकी तालीम, तालीम और तरबियत के लिए नॉवेल लिखा? तो किसके लिए जो नॉवेल लिखा नजीर अहमद की, किसके लिए लिखा? बेटियों के लिए लिखा है ना, बेटियों के लिए लिखा। आप उन्होंने जो तो जैसे तौबतुन नसू, तो तौबतुन नसू को जब पढ़िएगा, जैसे इसमें जो दिया हुआ Fahmida Manjhli Beti Hamida कहानी, तो इसमें बेटी के बारे में बताया गया, बेटी, अ, तालीम हासिल करने के लिए क्या पूछती है और माँ उसको कितना प्यार से उसको जवाब देती है, मतलब उसको सिखाती है। तो ये जो नॉवेल लिखते हैं ना, नजीर अहमद ने किसकी तालीम तरबियत के लिए नॉवेल लिख-, लिखे हैं, तो उन्होंने उनके जितने सारे नॉवेलें रहा लगभग लगभग बेटियों के लिए, है ना, बेटियों की तालीम के लिए। आगे है नजीर अहमद कब इंतकाल हुए, देखिए सवाल आ गया ना, नजीर अहमद का इंतकाल कब हुआ था? देखिए नजीर अहमद का इंतकाल कब हुआ था, बताइए जल्दी से, नजीर अहमद का इंतकाल कब हुआ था? दिख रहा आपको, नजीर अहमद का इंतकाल हुआ था 1910 में। कौन सी बीमारी, किस बीमारी की वजह से बताओ, किस बीमारी की वजह से हुआ था, किस बीमारी की वजह से, किस बीमारी की वजह से बताओ, किस बीमारी की वजह से इनका इंतकाल हुआ था, जल्दी बोलो, किस बीमारी की वजह से नजीर अहमद का इंतकाल हुआ था? कल वाला टेस्ट का रिजल्ट डाल दिया गया है ना। आगे बोलता है कि आगे दो नंबर का सवाल होगा मेरे ख्याल से, नहीं क्या दो नंबर का सवाल, क्या इसमें सवाल ही नहीं दो नंबर का, यहीं तक लास्ट है, चलो कोई बात नहीं। चलो आपको होमवर्क देते हैं, इसमें होमवर्क आपको होमवर्क देते हैं, होमवर्क बहुत कम लोग कमेंट करते हैं, यहाँ पे तो आते हैं लैपटॉप लैब में आते हैं, खूब चैटिंग करते हैं, उनसे मैं कुछ तो बोल नहीं सकता हूँ, क्या बोल सकता हूँ मैं, है ना, क्योंकि हम तो बहुत दूर हैं, मेरी बात तो मानेंगे नहीं, टीचर की बात नहीं मानेंगे तो फिर आप हमेशा अनफेल रहेंगे, सक्सेस नहीं रहेंगे, असफल रहेंगे। इसलिए शिक्षक की बात माना करो, चाहे वो ऑफलाइन चाहे ऑनलाइन। अगर आपको नॉलेज दिया है तो उसकी बात माना करो, उस्ताद की बात माना करो। और जो तुम फालतू का जो चैटिंग करते हो ना एक दूसरे से, वो वेस्ट तुम्हारा टाइम तुम्हारा किल हो रहा है, उसके जगह पे तुम पढ़ लिया करो, है ना। जब क्लास शुरू होता, होता है तब आया करो, क्योंकि जैसे क्लास शुरू होता है आपके पास मैसेज जाता है, आप आधा घंटा पहले से आके एक दूसरे से चैटिंग गप, गप, गपशप करते हैं, इससे हमारा कुछ नुकसान नहीं है, तुम्हारा नुकसान है, बस इतना जानो। तुमको थोड़ा देर के एंटरटेनमेंट हो रहा, लेकिन नुकसान तुम्हारा है, ठीक है ना, तुम्हारा टाइम किल होगा। तो चलो आप लोग को बताओ, यहाँ पे होमवर्क का जो मैं पूछ रहा हूँ, होमवर्क बड़ा अच्छा है। आपका होमवर्क ये बताना है कि नजीर अहमद के बारे में जो कुछ आप जान रहे हैं नजीर अहमद के बारे में, है ना, नजीर अहमद के बारे में आपको कम से कम पांच लाइन लिख के दिखाई तो कम से कम बारे में कम से कम पांच लाइन। अब देखिए आपने जो कुछ पढ़ा वही सवाल को ही, सवाल को ही बना दो जवाब, पांच लाइन। बोलता नज़ीर अहमद की पैदाइश कब हुई थी, नज़ीर अहमद का इंतकाल कब हुआ था, उनके वालिद का नाम क्या था, है ना, उन वो कहाँ पैदा हुए थे, उन उन उर्दू का पहला नॉवेल निगार कौन है, इनका कौन कौन नॉवेल है, ये सब लिख दीजिएगा, पांच लाइन हो जाएगा, ठीक है। चलो तो देखते हैं। फालिज, हाँ ठीक है, फालिज बीमारी की वजह से हुआ था। चलिए कोई बात नहीं, जो बच्चे फालतू कमेंट नहीं करते उससे मुझे कोई नहीं, कोई शिकवा शिकायत नहीं है। जो फालतू कमेंट करते हैं उसके बारे में मैं बता रहा हूँ, हाँ, चूंकि मैसेज मेरा उसी के लिए है। जो फालतू कमेंट करते हैं, एक दूसरे से चैटिंग करते हैं, उसी के लिए मैसेज की टाइम किल मत करो और पूरा ध्यान दो, पूरा फोकस करो, ठीक है ना, पूरा फोकस करो। इसका भी टेस्ट होगा, don't worry, इसका भी वेबसाइट पे टेस्ट होगा। आज वेबसाइट पे आपका टेस्ट हो रहा है। जो कल बायोलॉजी पढ़े थे आप लोग, कल आप लोग जो बायोलॉजी पढ़े थे, परिवहन वाला चैप्टर याद है आपको, कल आप परिवहन पढ़े थे बायोलॉजी का, तो उसका ऑब्जेक्टिव सवाल, बीस ऑब्जेक्टिव सवाल जाके फटाफट जाके क्यूज दे दीजिए वेबसाइट पे, A online solution website open करो, दे दो। और जिस बच्चे का अगर उर्दू का किसी को नोट्स लेना है अच्छा नंबर, या उर्दू और हिंदी का किसी को नोट्स लेना है, तो आपको पता ही 99 में अवेलेबल है ए ए ऑनलाइन सोल्यूशन एप्लीकेशन पे। यहाँ पे एक नंबर दिख रहा होगा, वहां पे मैसेज करो, आपको हेल्प किया जाएगा। तो आप, मुझे इंतजार रहेगा आपका इसका आंसर के लिए, ठीक है ना। तो।